देश में करोना के बढ़ते मामलों के बीच केंद सरकार ने अब 1 माई से 18 वर्स के अधिक आयूबाले लोगों को वैक्सीन लगाने का फैसला किया है। अभी देश में 45 से अधिक उम्र के लोगों को वैक्सीन लग रही थी। 18 साल से अधिकुम्र के लोग टीका लगवाने के लिए 28 अप्रेल से कोविन एप और आर्येगु सेतु एप पर अपना रेजिटेशन करा सकते हैं 18 साल से जो अधिकुम्र के लोग हैं उनके लिए सरकार एक मई से वेक्सिनेशन शुरू करेगी आईए हम ओनलाइन रेजिटेशन के बारे में अब विस्तार से आपको बताते हैं कि ओनलाइन रेजिटेशन हम साइट पर जाके कैसे कर सकते हैं सबसे पहले गूगल पर जाके हम कोविन.gov.in को एंटर करेंगे इसको एंटर करते ही आप देखेंगे .gov.in की वेबसाइट आपको दिख रही है इस पर क्लिक करते ही आपको यह वेबसाइट खुल जाती है तो यहां पर आपको रेजिटर साइन इन यूर्सिल्फ इस तरह का यह मार्क आपको दिख रहा है इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो आपका यह रेजिटरिशन का फॉर्म खुल जाता है इस registration के form में सबसे पहले हमको अपना mobile number registered करना है इसके अलावा अगर आपके mobile में आर्योग शेत्यू है और आपने उसको download कर रखा है तो उससे भी आप अपना registration करा सकते हैं इस mobile number को register करने पर एक OTP हमारे पास आता है और उस OTP को हमें यहां पर type करना है और जब हम यह OTP जो हमारे पास mobile में आया उसको जब टाइप कर देते हैं और verify पर क्लिक करते हैं तो हमारा registration form खुल जाता है registration form में शुरुवात में वह आपसे एक और आपका personal id card माग रहे हैं यहां पर pen card को प्लिक किया है अब मुझे अपना pen card नमबर यहां लिखना है यह देखिए मैंने अपना पेंकार नंबर इसमें लिख दिया और जब यह पेंकार नंबर में लिख दिया तो उसके बाद नाम का कॉलम है नाम मुझे अपना भरना है नाम भरने के वाद में जैंडर के बारे में पूछा है इसमे जैंडर भर दिया और जैंडर के बाद डेटौ बर्थ इसमें स्रफ इयर भरना और कुछ नहीं है किससाल आपका जन्याफ होगा है इसको भरने के बाद आप राइस्टर करेंगे तो यह मैंने राइस्टर किया इसको लेकन यहां पर एक समय से रेड मार्क दिखाये जा रहा है रेड मार्क कह रहा है कि आपका पैंकार्ड नम्बर गलत है तो इसके लिए अब मैं द्वारा से इसको भरता हूँ बैन कार्ड नमर को और यह मैंने द्वारा देखी यह बैन कार्ड नमर भर दिया और यह ग्रीन हो गया कि अब मैंने यह रिश्टेट पर आपके मुवायल पर एक मैसेज आएगा यह बताईगा कि आपने वैक्सीनेशन के लिए आपने आपको राट करा लिया है रेजिस्टेशन कराने के कुछ दिर बाद आपको अपनी लोकिशन किस जगह आप अपना टीका लगवा सकते हैं उस जगह के लिए आपका अपॉइंटमेंट फिक्स किया जाएगा और यहां पर आपको शेडूल पर किलिक करना है अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। अगर आप सेडूल पर किलिक करते हैं अपॉइंटमेंट के लिए तो आपको एक ओपशन दिखेगा कि आप 로केशन वाईस सर्च करेंगे या फिर पिंखोड किसे इसे सर्च करेंगे तो इसको अब search करते हैं डिस्टिक वाइस, डिस्टिक वाइस के लिए जब हम इसको search करेंगे, तो इसमें दूफ草प्शन आएंगे पहले किस इस्टेट से आप हैं वो श्टीट आपने क्लिक की फिर आप किस इस्टिक से हैं तो डिस्टिक आपने क्लिक की और Rodas हैं यूज और शेमें पैप लगवाना चाहते हैं कि अभी और जरूरी बाद को सकर सकते जिसमें एड और जो का बटन है उसको क्लिक करके हम चार लोगों का राइश्टेशन कर सकते हैं इस तरह से आप किसी को भी गावर्मेंट या प्राइविट जो आपको इस समय अवेले होले आप वहां जाकर अपना वैक्शिनेशन के लिए डेट फिक्स करें अपॉंट्मेंट केंद पर जा सकते हैं वहां आप खुद को रेश्टर करा सकते हैं हाँ एक बात जरूर याद रखें कि इसके लिए आपका एक बैद पहचान पत्र एक आइड़ी कार्ड आप अपना जरूर ले जाएं अगर आपको यह जानकर ही पसंद आई हो तो निश्यत रूप से दूस इसके बात रहर एक बात रहर एक है वार कि बात रहर हैं जा ँझते हैंगर घर आझते हैं कि इस दूसर रह एक के बात रहर एक बैसाह आपका का पकुरस सब्हां एक्पक्चण सियंना मेले लेगर